नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel HSE Paramount में। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं examples of unsafe facts and unsafe conditions, यानी कि अनसेफ फैक्ट और unsafe condition के कुछ एग्जांपल्स देख के हम समझेंगे कि अनसेफ फैक्ट और unsafe condition क्या होते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि unsafe condition क्या होते हैं। तो वैसे सिचुएशन या वैसे कंडीशन जिसके वजह से हमारे वर्क प्लेस पे इंसिडेंट होने के चांसेस इंक्रीज हो जाए या इंसिडेंट हो जाए, तो वैसे कंडीशन या सिचुएशन को हम unsafe condition कहते हैं। अब हम दोस्तों जानेंगे एग्जांपल्स ऑफ unsafe condition, जिसमें सबसे पहला एग्जांपल है ऑक्सीजन डिफिशियंसी, यानी कि ऑक्सीजन डिफिशियंसी होना, यानी कि जो ऑक्सीजन का मिनिमम लेवल है 19.5%, उससे ऑक्सीजन का कम होना, ये एक unsafe condition है। दूसरा है प्रेजेंस ऑफ टॉक्सिक गैसेस, यानी कि टॉक्सिक गैसेस का प्रेजेंट होना, यानी कि जहरीली गैसेस होना। नेक्स्ट है प्रेजेंस ऑफ फ्लेमेबल गैसेस, यानी कि फ्लेमेबल गैसेस का प्रेजेंस, ये भी एक unsafe condition है। नेक्स्ट है पुअर हाउसकीपिंग, यानी कि साइट पे हाउसकीपिंग मेंटेन ना होना, ये भी एक unsafe condition में आता है। नेक्स्ट है दोस्तों presence of poisonous materials, slippery और डैमेज्ड वर्किंग फ्लोर्स, यानी कि पॉइजनस मटेरियल हो या स्लिपरी या डैमेज वर्किंग फ्लोर हो, तो ये भी एक unsafe condition है। नेक्स्ट है दोस्तों अनगार्डेड मशीनरीज, यानी मशीनरीज का गार्ड ना होना, यानी मशीनरीज का जो रोटेटिंग पार्ट है उसमें गार्ड नहीं होना, ये भी एक unsafe condition है। नेक्स्ट है दोस्तों इम्प्रॉपरली गार्डेड मशीनरीज, यानी कि जो मशीन्स है उनका जो रोटेटिंग पार्ट है वो इम्प्रॉपर गार्डेड है, यानी कि प्रॉपर उसमें गार्ड नहीं लगा है, तो ये भी एक unsafe condition है। नेक्स्ट है लूज इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस, यानी कि लूज इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस होना। नेक्स्ट है दोस्तों अनअर्थ इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हम यूज कर रहे हैं उनका अर्थिंग नहीं होना, ये भी unsafe condition है। नेक्स्ट है इम्प्रॉपर स्टैकिंग ऑफ मटेरियल्स, यानी कि मटेरियल का स्टैकिंग इम्प्रॉपर हो, सही तरीके से ना हो, तो ये भी unsafe condition में आता है। नेक्स्ट है डिफेक्टिंग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स, यानी कि जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स है वो डिफेक्टिव है, तो वो भी unsafe condition में आता है। नेक्स्ट है डैमेज टूल्स, यानी जो भी टूल्स हम यूज़ कर रहे हैं वो डैमेज्ड है, वो भी unsafe condition है। और सबसे लास्ट में दोस्तों डिफेक्टिव मटेरियल्स, यानी जो भी मटेरियल्स हम यूज़ कर रहे हैं वो डिफेक्टिव हो, तो वो सब unsafe condition में आता है। नेक्स्ट हम जानेंगे दोस्तों अनसेफ एक्ट्स के बारे में कि अनसेफ एक्ट क्या होते हैं। तो कोई भी ऐसा एक्ट या एक्टिविटी जिसके वजह से वर्क प्लेस पे इंसिडेंट होने के चांसेस इंक्रीज हो जाए या उसकी वजह से इंसिडेंट होते हैं, तो वैसे एक्टिविटीज़ को हम unsafe act कहते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे एग्जाम्पल्स ऑफ unsafe एक्ट, जिसमें सबसे पहला है यूजिंग इम्प्रॉपर मेथड्स, यानी कि जो भी हमारा वर्क को एग्जीक्यूट करने का मेथड है एज पर एसओपी उसका यूज़ नहीं करना, दूसरे मेथड्स का यूज़ करना, तो ये एक Unsafe act है। नेक्स्ट है दोस्तों यूजिंग इम्प्रॉपर टूल्स और इक्विपमेंट्स, यानी कि जॉब के अकॉर्डिंग इम्प्रॉपर टूल्स और इक्विपमेंट्स का यूज़ करना, ये एक Unsafe act है। नेक्स्ट है failing to use proper PPEs, यानी कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स का यूज़ ना करना अकॉर्डिंग टू the job, तो ये भी एक Unsafe act है। नेक्स्ट है ऑपरेटिंग विदाउट अथॉरिटी, यानी कि बिना ऑथराइजेशन के किसी भी मशीन को ऑपरेट करना, ये एक Unsafe act है। नेक्स्ट है दोस्तों ओवर कॉन्फिडेंस, यानी कि ओवर कॉन्फिडेंस होना वर्क प्लेस पे, ये भी एक Unsafe act है। उसके बाद है इम्पल्सिवनेस, यानी कि बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव कैरेक्टर होना, ये भी एक Unsafe act है, इसकी वजह से एक्सीडेंट्स होते हैं साइट पे। नेक्स्ट है लेजीनेस, ये भी Unsafe act में आता है। उसके बाद है शोइंग ऑफ, हॉर्स प्ले, ये सभी के सभी Unsafe act है, जिसकी वजह से साइट पे एक्सीडेंट होने के जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है supervisory failure, that is poor training, lack of discipline, poor housekeeping, ये सभी के सभी Unsafe act में आते हैं। उसके बाद है दोस्तों अनसेफ बिहेवियर, यानी कि सेफ्टी के प्रति अनसेफ बिहेवियर होना, ये भी एक Unsafe act है। नेक्स्ट है अनसेफ एटीट्यूड, उसके बाद है लैक ऑफ नॉलेज, यानी कि नॉलेज ना होना, ये भी Unsafe act है। नेक्स्ट है दोस्तों unsafe personal dress and accessories, यानी कि अनसेफ पर्सनल ड्रेस या एक्सेसरीज का यूज करना है। जैसे कि अगर किसी रोटेटिंग मशीन के पास हम लूज क्लॉथ्स या लूज एक्सेसरीज यूज करते हैं तो वो एक Unsafe act है। तो दोस्तों ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल HSE Paramount को। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.